नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज का जो हमारा डिस्कशन है वो है COVID 19 readiness plan of Canada के बारे में डिस्कस करेंगे, मतलब कनाडा की स्टडी के बारे में डिस्कस करेंगे। स्पेशली जो कैनेडियन गवर्नमेंट ने अभी 20 अक्टूबर को ट्रैवलिंग जो रिस्ट्रिक्शन है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए ख़त्म कर दी है, वहाँ पर जो इंटरनेशनल स्टूडेंट है जिनके पासपोर्ट के ऊपर visa लेवलिंग हो चुकी हैं वो ट्रैवल कर सकते हैं। लेकिन उसके अंदर उन्होंने कंडीशन रखी थी <clears throat> जब उन्होंने ये न्यूज़ डाली थी कि कैनेडियन गवर्नमेंट बहुत जल्द एक लिस्ट अपडेट करेगी अपनी वेबसाइट के ऊपर, जो कि DLI की जितने भी डेजिग्नेशन लर्निंग इंस्टीट्यूशंस हैं वहाँ पर उनमें से कौन-कौन सी इंस्टीट्यूशंस को उन्होंने अप्रूव्ड कर दिया है COVID 19 रेडीनेस, रेडीनेस जो प्लान है। तो जिन बच्चों का उन कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन्स आया हुआ था या visa अप्रूव्ड हो चुका है वो बच्चे ट्रैवल कर सकते हैं कनाडा में। तो वो लिस्ट कहाँ पर है, कैसे चेक कर सकते हैं, उसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है। तो देसी भाषा में ये बता दें कि <clears throat> कैनेडियन गवर्नमेंट के ने कुछ प्लान बनाया था कुछ समय पहले कि वो चाहती थी कि हम जितने भी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं जो कनाडा आना चाहते हैं, जिनका visa अप्रूव्ड हो चुका है, पासपोर्ट पर लग चुका है, उनको बनाने के लिए कोई ना कोई प्लान तैयार किया जाए। <clears throat> तो प्लान में क्या रखा उन्होंने, पहले तो ये बता दूं, कनाडा के अंदर टोटल 13 प्रोविंस और टेरिटोरियल्स है, 13 उसमें 10 प्रोविंस हैं और 3 टेरिटरीज हैं। तो वहाँ फेडरल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट और टेरिटरी गवर्नमेंट, इन तीनों गवर्नमेंट ने मिलकर एक प्लान बनाया था। वो प्लान क्या था वो मैं डिस्कस करूँगा। तो उस प्लान में उन्होंने ये रखा, उन्होंने वहाँ के जितने भी DLI इंस्टीट्यूशन को प्रपोज्ड किया कि हम आपके इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को एंट्री प्रोवाइड कर देंगे, सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट। उन्होंने ये बताया कि आप एक कोविड का रेडीनेस प्लान बनाएं, उसको सबमिट करें, सबमिट करने के बाद हम आपका प्लान अप्रूव कर देंगे। अगर हम आपका प्लान अप्रूव कर देते हैं तो आपकी इंस्टीट्यूशन का नाम हम अपनी वेबसाइट के अंदर जो डाल देंगे कि अगर आपका स्टूडेंट या आपका इंटरनेशनल स्टूडेंट कहीं भी है, वर्ल्ड के किसी भी कॉर्नर पर बैठा हुआ है, तो वो आ सकता है अगर हम आपका कोविड 19 का रेडीनेस प्लान अप्रूव करते हैं। तो उसमें क्या था, उसमें ये था, उसके अंदर उसने ट्रैवल प्रिकॉशंस थे कि आपने जब कनाडा पहुंचना है, उस पहुंचने से पहले क्या-क्या प्रिकॉशंस लेने हैं। उसके अंदर क्या-क्या प्रिकॉशंस थे, सबसे उसके अंदर चार मेन पॉइंट्स है। सबसे पहले है क्वारंटाइन जो पीरियड है, कि उन्होंने कॉलेज से पूछा कि अगर आपका इंटरनेशनल स्टूडेंट्स कनाडा में आ जाता है तो ड्यूरिंग क्वारंटाइन पीरियड वो कहाँ पर स्टे करेगा। तो जो तो DLI स्मार्ट थी, एक्सपर्ट थी, एक्टिव थी, तो उन्होंने अपने जो रेडीनेस प्लान थे कोविड के इमीडिएटली सबमिट कर दिए थे। तो जो लेज़ी थे वो अभी भी सबमिट कर रहे हैं, उनके अभी तक जो प्लान अभी तक अप्रूव नहीं हुए, उनका नाम अभी तक उस लिस्ट के अंदर नहीं आया।
तो उनको भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। जिन बच्चों के एडमिशन किसी और इंस्टीट्यूशन से आए हुए हैं बट उनका लिस्ट में नाम अभी तक कोई कॉलेज का लिस्ट में नाम नहीं है, उनको भी वरीड होने, उन्होंने भी प्लान सबमिट किया, वो आज नहीं तो कल उनका भी आ जाएगा। जिनका आ चुका है वो विदाउट एनी प्रॉब्लम ट्रैवल कर सकते हैं कनाडा में। लेकिन ट्रैवल करने से पहले क्या है कि अपने कॉलेज के साथ ज़रूर कोऑर्डिनेट करके रखना है आपने। तो उसमें क्या क्या था मैंने फिर बता दिया कि जब बच्चा कनाडा में पहुंचता है, पहुंचने के बाद वहां के जितने भी DLI इंस्टीट्यूशन हैं उन्होंने ड्यूरिंग 14 डेज़ जब बच्चे ने वहां आना है तो उन्होंने क्या उनके लिए अरेंजमेंट करके रखा है अकोमोडेशन का, एक तो ये था। और दूसरा था कि जब बच्चा वहाँ पर आ जाता है, जब वो क्वारंटाइन पीरियड के अंदर चौदह दिन जाता है, जाने के बाद जो नेसेसिटी आइटम्स है लाइक फूड या मेडिसन ड्यूरिंग दैट पीरियड वो वो आपका जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स कहाँ से लेगा उसके बारे में आपने बच्चे को असिस्ट करना है, ये हो गया। उसके बाद क्या है कि ड्यूरिंग क्वारंटाइन जो बच्चा सस्पेक्ट पाया जाता है कोविड का या पॉजिटिव पाया जाता है तो उस बच्चे को आगे क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, तो ये उनका प्लान था। तो जो कॉलेज अच्छे थे, बढ़िया थे, उन्होंने इमीडिएटली सबमिट कर दिया है, तो उनके नाम लिस्ट में आ चुके हैं। तो ये ये चीज़ें थी जिन कॉलेजों को उन्होंने अप्रूव किया है COVID 19 रेडीनेस प्लान के थ्रू। तो अभी क्वेश्चन क्या आता है, अभी बच्चे फ़ोन कर रहे सर मेरे कॉलेज का नाम नहीं आया है, नेक्स्ट लिस्ट कब आएगी। वो अभी अपनी जो वेबसाइट के ऊपर है, जितने भी DLI इंस्टीट्यूशन को अप्रूव करेंगे जिनके प्लान, तो उनका अपडेट करते रहेंगे अपनी वेबसाइट के ऊपर। उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, आप चेक करते रहें। अगर आपके कॉलेज का नाम नहीं आया या इंस्टीट्यूशन का नाम नहीं आया तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो दूसरा क्वेश्चन फिर बच्चे हमें फ़ोन कर करके पूछ रहे हैं, सर जो बच्चे ऑलरेडी कनाडा में पढ़ रहे हैं वो कहते हैं कि इसका इम्पैक्ट जो इनसाइड कनाडा में बच्चे हैं उनके ऊपर भी पड़ेगा, उनसे इसका कोई लेना देना नहीं है। जो ऑलरेडी इनसाइड कनाडा के अंदर है उनके साथ इसका कोई लेना देना नहीं है। जो बच्चे इंटरनेशनल है, आउटसाइड कनाडा से है, चाहे वो यूएसए से आ रहा है, चाहे किसी भी कंट्री से कनाडा में इंटर करता है, तो उनके लिए ये ज़रूरी है। जो ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस उन्होंने पास की है, आपने अपना कॉलेज ज़रूर चेक करना है कि आपका कॉलेज COVID 19 readiness plan से अप्रूव्ड है या नहीं है, वो DLI अपने ज़रूर चेक करनी है लिंक के थ्रू। तो दूसरा क्वेश्चन क्या आता है कि जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स ऑलरेडी कनाडा के अंदर थे लेकिन वो अपनी अपनी कंट्री वापस आए हुए थे हॉलीडेज़ के लिए, अभी हॉलीडेज़ के लिए वापस आए हुए थे, अभी उन्होंने दोबारा ट्रैवल करना है कनाडा के अंदर, तो उन बच्चों को भी ये रेडीनेस जो जो लिस्ट DLI की चेक करनी है। तो उन्होंने भी ट्रैवल करने से पहले चेक करना कि उनका जो कॉलेज है कि वो लिस्ट के अंदर अप्रूव्ड हो चुका है या नहीं हो चुका है, क्योंकि उनको, क्योंकि वो आउटसाइड कनाडा से आ रहे हैं तो उनको भी ये चीज़ें फॉलो करनी पड़ेगी। तो ये सारा का सारा जो कोविड नाइन्टीन रेडीनेस प्लान है जो कैनेडियन गवर्नमेंट ने बनाया है, उसकी मैंने सारी आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी है। बच्चे पेरेंट्स बार बार फ़ोन करते हैं, कमेंट्स डाल रहे हैं, सर बताइए आगे क्या होगा, क्या होना है। ये बहुत ही सिंपल सिस्टम है, बहुत ही बढ़िया सिस्टम से कैनेडियन गवर्नमेंट ने ये फर्स्ट अपना ये प्लान स्टार्ट किया है। इवन आप देखिए यूएस इतनी बड़ी कंट्री है, उन्होंने अभी तक अपने इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को एक्सेप्ट करना स्टार्ट नहीं किया। और कनाडा, मैंने फिर बार बार ऑस्ट्रेलिया को कंपेयर कर ले, न्यूजीलैंड को कंपेयर कर ले, और बहुत सारी ऐसी कंट्री हैं जो अभी तक अपने इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को एंट्री नहीं दे रही। तो कैनेडियन गवर्नमेंट एक फर्स्ट ऐसी गवर्नमेंट बन चुकी है जहां पर maximum international students higher studies के लिए जाता है। उन्होंने ये इमीडिएटली इस टाइप के प्लान को इंट्रोड्यूस किया है। तो कनाडा से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, वहाँ पर आपने हायर स्टडीज़ के लिए जाना है तो आप Crown Immigration से भी संपर्क कर सकते हैं। हमारे पास बहुत सारे DLI डेजिग्नेटेड लर्निंग इंस्टीट्यूशंस हैं जिसके साथ हमारा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टाई अप्स है, वहाँ पर हम आपका इजीली एडमिशन्स करवा सकते हैं। इवन जैन का इनटेक भी हमारे पास अवेलेबल है कुछ प्रोविंस में। आप अपनी प्रोफाइल भेजिए, मैं आपकी प्रोफाइल चेक करने के बाद बता सकता हूँ कि आपको कहाँ पर एडमिशन हम करवा सकते हैं आपकी प्रोफाइल के अकॉर्डिंग। इवन मैंने बहुत सारी कनाडा से रिलेटेड वीडियोस अपने चैनल के ऊपर डाली हुई है। और इसके अलावा अगर आपका कनाडा का ऑलरेडी बैन लग चुका है, जहां कैनेडियन गवर्नमेंट ने आपको एडवांस नोटिस दिया है, क्योंकि जब भी कैनेडियन गवर्नमेंट किसी भी इंटरनेशनल स्टूडेंट को या टूरिस्ट को या पीआर होल्डर को कोई भी बैन इम्पोज करती है तो उसको सबसे पहले वो अपॉर्चुनिटीज़ देती है थ्रू एडवांस नोटिस कि हम आपको फाइव इयर्स का बैन करने जा रहे हैं क्योंकि आपने ये बोगस इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है अपनी एप्लीकेशन के साथ, तो अगर आप इसके ऊपर कुछ बोलना चाहते हैं जहाँ इंटरव्यू में आना चाहते हैं तो आप बताइए। तो इस टाइप की भी अगर आपकी कोई लेटर आया हुआ है, आप कोई अच्छी सी रिप्रेजेंटेशन बनाना चाहते हैं, उसका रिप्लाई देना चाहते हैं, आपको समझ नहीं लग रहा है तो आप हमें संपर्क करें, तो मैं आपको प्रॉपरली उसका रिप्लाई भी प्रिपेयर करके प्रोवाइड कर सकता हूँ। इवन अगर आपको फिजिकली कैनेडियन एम्बेसी ने इंटरव्यू के लिए बुलाया है तो आपको मैं टिप्स भी प्रोवाइड कर सकता हूँ कि कैनेडियन एम्बेसी आपसे क्या एक्सपेक्टेड क्वेश्चन पूछ सकती है एज़ पर योर प्रोफाइल। तो कनाडा से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप Crown Immigration से इमीडिएटली संपर्क कर सकते हैं। Crown Immigration आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प कर सकती है। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.